बिहार के अररिया में एक पत्रकार की हत्या के बाद एक बार फिर से वहां कानून और व्यवस्था को लेकर सवाल उठने लगे हैं। हमारे साथ हैं केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे। सर, अब तो वहां पत्रकार भी सुरक्षित नहीं है। विमल यादव नाम के पत्रकार की हत्या कर दी गई है अररिया में, क्या कहेंगे आप?
भाई, चाचा भतीजे की सरकार हो रही है, लोगों पर लगातार अत्याचार। ये चाचा भतीजा मिलकर के बिहार में कानून व्यवस्था को पूरी तरह से चौपट कर दिया है। आज पूरी तरह से बिहार की जो कानून व्यवस्था है वो मजाक बन के रह गया है। और सच कहिए तो अभी जो आपने पत्रकार का नाम लिया, विमल यादव जी, नेक इंसान और एक अच्छे पत्रकार के रूप में वहाँ वो स्थापित थे, उनकी हत्या कर दी गई सरेआम। उनके एक साल पहले भी उनके भाई की हत्या की, की, की गई थी, छोटे भाई की। तो ये जो हत्या की राजनीति बिहार में हो रही है, और कुर्सी कुमार जी को मूड़ी हिलाने से कोई अगर पूछेंगे तो कहेगा कि हाँ हाँ मैं देख रहा हूँ। अरे क्या देख रहे हो? बिहार में लगातार हत्या हो रही है, दिन के दोपहरिया में भी, शाम को भी और रात में भी।
अभी कुछ दिनों पहले समस्तीपुर में भी एक दरोगा, हाँ,
अभी समस्तीपुर में आपने देखा, समस्तीपुर में दरोगा जी की हत्या हुई, एसएचओ वो नंदकिशोर यादव जी, ये नंदकिशोर यादव की हत्या हुई, दरोगा जी की हत्या हो गई। तो पत्रकार मारे जा रहे हैं, दरोगा मारे जा रहे हैं, महिलाएं मारी जा रही है, युवक और युवती पंद्रह अगस्त के दिन दिन दहाड़े पीट पीट करके और एक युवक और युवती को पूरी तरह से कहा जाए उसकी हत्या कर दी गई। तो ये क्या हो रहा है? हत्या का दौर लगातार चल रहा है बिहार में। और बिहार सचमुच में कहा जाए कि आज देश में क्राइम स्टेट के रूप में वो बन गया है, क्राइम स्टेट।
गृह मंत्री खुद, गृह मंत्री खुद नीतीश कुमार हैं, मुख्यमंत्री।
और बिहार सरकार को बिहार सरकार को नीतीश कुमार जी गृह मंत्री भी है, ठीक कहा आपने, लेकिन नीतीश ये कुर्सी कुमार जी को कोई शर्म नहीं है। ये कुर्सी कुमार जी मतलब इनसे कुर्सी भी शर्मा जाती है, ये हालत है। अब बिहार को ये किस ओर ले जा रहे हैं? चाचा भतीजा, बड़े भाई छोटे भाई, ये सब मिलकर के बिहार को पूरी तरह से नस्तनाबूद करने में जो लगे हुए हैं। बिहार की जनता सब देख रही है और इनको प्यारा है। अब ये चले हैं मोदी जी को इशारा करने, बंगलोर जा रहे हैं, बंबई जाने की तैयारी कर रहे हैं, दिल्ली आए थे अभी, सीधे बैरंग वापस हो गए, बेंगलोर से भी वापस हो गए। मड़वा इनका जल गया, दूल्हा कोई बना नहीं, इनको दूल्हा बाबू बनाने, अब दांत झड़ने वाला, अब दूल्हा बाबू क्या बनेंगे ये?
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आ, चाचा भतीजे ने बिहार की कानून व्यवस्था को बिल्कुल ध्वस्त कर दिया है, ये आरोप लगा रहे हैं अश्विनी चौबे। नई दिल्ली से NDTV India के लिए Prashant.